बढ़ते आगे और नौ की बेटी का अंतिम संसकार कर दिया गया पर जनों ने गाउस से करीब दो किलो मीटर तूर शो को खेत में दफनाया पीडित परिवार मुख्यमंत्री को बुलाने की मांग पर अड़ा रहा हाला अपसरों ने नौकरी, पक्के मकान, सुरक्षा और हतियार के लाइसेंस आश्रोसन इन लोगों को दिया, परिवार वालों को दिया तो पीडित परिवार अंतिम संसकार को राजी हुआ कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच निटली शव्यात्रा अंतिम संसकार में शामिल हुए नेता और मंत्री शव्यात्रा को दफना कर किया अंतिम संसकार खेत बे दफनाया गया शव्यात्रा खम और वुस्से के बीच नमाखों से उन्नाव की बेटी को अंतिम विदाई दी गई आसपास के गाउं के लोग पड़ी तादाद में प्रीडिता को श्रतांजली देने पहुँचे इससे पहले मिर्दका का परिवार मुख्य मंत्री को बुलाने की मांग पर आड़ा था हंगामे के वीच पुलिस प्रशासन के आलावसार मिर्दका के परिवार से मिलने पहुचे नौकरी, सुरक्षा और मकान का आश्वासन मिला तो परिवार अंतिम संस्कार को राजी हुआ आत्मरक्षार अलग से हम आम्स लाइसेंस भी जैसे नियम के अनुसार आम्स एक्ट के अनुसार प्रवाइट कराएंगे पहन को बिये पास है तो एक उचित नौकरी का बंदूबस्त भी हम लोग करेंगे और इसके अलावा जैसे घर आपने देखा तो घर भी प्रदान मंत्री आवास योजना के अंतरगत पिताजी को अलग इतना ही नहीं आफसरों ने मिर्दका के परिवार को मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलवाने का भरोसा भी दिया उत्तर प्रदेश सरकार के ओर से कैबिनेट मंत्री सुआमी परसाद मौरिय और मंत्री कमला रानी वरून समेथ विपक्षी दलों के भी कैनेता अंतिम संसकार में शामिल हुए वहीं कॉंग्रेस की ओर से उन्नाव की पूर्व सांसाद अनुटंडन ने भी पांच लाग की आर्थिक मदद दी कल प्रियंका जी आई थी उन्होंने आश्वासन दिया कि न्याय के लिए हम लोग भी लड़ेंगे जो मुझसे मुम्किन हुआ प्रियंका जी भी चाहती थी तो हमने उनको आर्थिक साहता भी दी क्योंकि आगे लड़ने के लिए जरुवत पड़ेगी शनिवार देशाम पुलिस सुरक्षा में दुशकर्म पिडिता का शव दिल्ली से उसके घर पहुँचा था पुलिस रात में ही अंतिम संसकार कराना चाहती थी लेकिन परिवार के लोग नहीं माने बहरहाल अंतिम संसकार कर दिया गया दोशियों को सक्त और जल्द सजा दिलाने के लिए सरकार ने मामला फास्ट ट्रेक कोर्ट में ले जाने का दिलासा भी दिया है देखना होगा कि उन्नाव की बेटी को इंसाफ के लिए कितना इंतिसार करना होगा उन्नाव से अमेज सिंग और राहुल शुकला के साथ टीम न्यूज स्टेड